जब हम धनवान communities की बात करते हैं तो अक्सर हम सिंधियों के बारे में बात करते हैं, गुजरातियों के बारे में बात होती है, जैन लोगों के बारे में भी बात होती है और कई बार लोग बनियों की बात भी करते हैं। लेकिन बहुत कम लोग हैं जो मराठियों का नाम इस लिस्ट में ऐड करते हैं। जी हाँ, आज मैं मराठियों के बारे में बात करने वाला हूँ और मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे मराठी परिवार अपनी घनघोर गरीबी से बाहर निकल करके खुद को अमीर और धनवान बनाने में कामयाब होते हैं। मैंने अपनी रिसर्च में ये भी देखा है कि बहुत से मराठी धनी परिवार ऐसे हैं जिन्होंने घनघोर गरीबी से बाहर निकल करके खुद को अमीर बनाया है और वो भी जाने कितनी ही प्रॉब्लम और तकलीफ़ों से लड़ करके। और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो कीवर्ड है वो है परिवार। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि इसे पूरे परिवार के साथ देखिए ताकि आप अपने परिवार के साथ धनवान बन सकें। अब आप सवाल कर सकते हैं कि ऐसा कैसे होता है कि मराठी घनघोर गरीबी से निकल करके भी खुद को अमीर बनाने में कामयाब हो जाते हैं। तो मैं आपको छः ऐसी बातें, छः ऐसे कारण बताने वाला हूँ जिसकी वजह से मराठी परिवार गरीबी से बाहर निकल करके खुद को धनवान बनाने में कामयाब होते हैं और अपने परिवार के साथ ही अपने आने वाली पीढ़ी को भी संपन्न बनाते हैं। इसके साथ ही मैं आपको ये बात पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप इन बातों को अपनी आदत बना सकते हैं तो आप भी निश्चित रूप से अमीर हो सकते हैं और अपने परिवार को संपन्न बना सकते हैं। वो पहली वजह या कारण जिसके चलते मराठी परिवार अमीर हो जाते हैं वो है कंबाइंड एफर्ट करना और मिल करके कमाना। अधिकतर मराठी परिवारों में एक खास बात यह होती है कि उनके परिवार का हर सदस्य किसी ना किसी तरीके से मेहनत करके ईमानदारी से पैसे कमाता है और अगर कोई शख्स पैसे नहीं कमा रहा तब भी वो कोई ना कोई ज़रूरी जिम्मेदारी ज़रूर निभाता है। तो अगर हम ये कहें कि मराठी परिवारों में खुद को संपन्न और धनवान बनाने के लिए एक मिला जुला एफर्ट होता है तो ये कहीं से भी गलत नहीं होगा। ये बात आप खुद भी समझ सकते हैं कि जब घर में एक इंसान कमाने वाला हो और चार खाने वाले, तो आपके पास पैसे की कमी हमेशा ही बनी रहेगी। लेकिन अगर आपके घर में चार खाने वाले हैं और चारों कमाने वाले हैं तो आपको पैसे की कमी कभी नहीं होगी, ये बात भी तय है। और जब आपके पास पैसे की कमी नहीं होगी, जब आपके पास ज़्यादा पैसे होंगे, तो आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं और ख़ुद को अमीर भी बना सकते हैं। अब मैं आपको ये फोर्स तो नहीं कर सकता कि आप सब लोग पैसे कमाने में लग जाइए, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपके परिवार में सभी लोग मिलकर के पैसे कमा सकते हैं, सभी लोग अपनी कोई जिम्मेदारी उठा सकते हैं, तो निश्चित रूप से आपको अमीर और धनवान बनने में बहुत मदद मिलेगी। तो इस आदत को, इस हैबिट को अपने परिवार में शामिल करने की कोशिश ज़रूर करिए। अपने बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाना वो दूसरी खास बात है जो मराठियों को अमीर बनाती है। मैंने ये पाया है कि मराठियों में पहली पीढ़ी अपने पैसे कमाती है और दूसरी पीढ़ी उसे बढ़ाती है। पहली पीढ़ी के सभी लोग बहुत मेहनत करते हैं, वो अपनी मेहनत से अपने बच्चों के लिए एक बहुत ही अच्छा फुट होल्डिंग देते हैं और इस बेस का फ़ायदा उठाते हुए दूसरी पीढ़ी के बच्चे अपने आप को ही नहीं अपने परिवार को भी अमीर बनाते हैं।
अधिकतर केसेज में ये फ़ायदा इसलिए मिल पाता है क्योंकि दूसरी पीढ़ी के बच्चे पढ़ते हैं और इसका फ़ायदा उठाते हैं और अपने साथ ही अपने परिवार को भी अमीर बनाते हैं। मुझे यकीन है आपके परिवार में भी ऐसा ही होता होगा और अगर आपके बच्चे भी अच्छी तरीके से पढ़ करके खुद को सफल बनाने की दिशा में आगे बढ़ते हैं और आप उनका सही साथ देते हैं तो आपका परिवार भी धनवान बन सकता है, ये बात भी तय है। मराठी परिवारों की एक खास बात ये भी है कि वो नए को अपनाते हुए भी अपनी जड़ों से जुड़े रहते हैं और अपनी वैल्यूज, अपनी परंपराओं को नहीं छोड़ते। वो अपनी परंपराओं को निभाते हैं, वो अपने कल्चर का पूरा सम्मान करते हैं और इस पर गर्व भी करते हैं। और यकीन जानिए, ये भी उनको धनवान बनाने की दिशा में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जब भी परंपरा या वैल्यू की बात की जाती है तो कई लोग इसे पुराने वक्त की बातें मानते हैं और एक सोच बना करके रखते हैं कि पुराने वक्त की परंपराएँ आज के वक्त में हमें सफल नहीं बना सकती। मैं अपने अनुभव और रिसर्च के आधार पर यह कह सकता हूँ कि दुनिया का हर कल्चर, हर धर्म, हर परंपरा, हर सिस्टम सिर्फ और सिर्फ लोगों के भले को ध्यान रखते हुए ही बना था और ये बातें आज भी प्रैक्टिकल हैं। आज के वक्त भी पुराने सिस्टम और कल्चर उतने ही प्रैक्टिकल हैं जितने पहले हुआ करते थे। ज़रूरत है तो सिर्फ आज के साथ तालमेल बनाने की, और अगर आप इस बात को समझ लेते हैं तो आपके लिए खुद को सफल और अमीर बनाना जरा भी मुश्किल नहीं होगा। जब आप कल और आज को एक साथ मिलाकर अपनी रूट्स या जड़ों के साथ मिले रहते हैं तो ये आपकी सफलता के लिए भी आपको मदद करता है। और ध्यान रखिएगा, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस कम्युनिटी से आते हैं। एक बात तय है कि अगर आप अपनी जड़ों से जुड़े रहेंगे तो आप खुद को धनवान बनाने की दिशा में भी सही फैसले लेंगे। इसीलिए कहता हूँ कि आप अपनी जड़ों से हमेशा ही जुड़े रहिए। मराठी परिवारों की एक और बात जो मुझे बहुत अच्छी लगती है वो है परिवार में एक दूसरे का साथ देते हैं और रिश्तों को निभाते हैं। आज के वक्त अधिकतर जगहों पर होता यह है कि लोग अपने रिश्तों को ना ही निभाते हैं, ना एक दूसरे का साथ देते हैं, और इसी वजह से कई बार लोगों के लिए सफल हो पाना मुश्किल होता है। पर मराठी परिवारों में ऐसा नहीं होता, और जहाँ खून के रिश्ते होते हैं वहाँ तो एक दूसरे के लिए कुछ भी करने का जज्बा होता ही है। साथ ही वो अपने नज़दीकी रिश्तेदारों के लिए भी पूरा प्यार और अपनापन रखते हैं, और ये अपनापन सिर्फ दिखावे का नहीं होता बल्कि सच होता है। इस साथ और सपोर्ट की वजह से कई मराठी परिवार एक साथ मिलकर के तरक्की करते हैं और खुद को धनवान भी बनाते हैं। अब यहाँ मैं ये नहीं कहता कि आप अपनों से रिश्ते अच्छे नहीं रखते, पर यह ज़रूर कहूँगा कि अगर आपके रिश्ते अपनों से सच में अपनेपन से भरे हुए हैं तो ये आपको निश्चित रूप से अमीर बनाने में मदद करने वाला है। तो अपनों से अपनेपन का रिश्ता बनाने की कोशिश करिए और ख़ुद को अमीर भी बना लीजिए। मराठियों की पांचवी अच्छी बात यह होती है कि वो पैसे को बहुत ज़्यादा समझदारी से खर्च करते हैं, बहुत बचाते हैं और पैसे का सम्मान करते हैं। अब ये बात मैं पहले कई बार बोल चुका हूँ, आगे भी बोलता रहूँगा, और ये एक प्रैक्टिकल बात है कि जब आप पैसे को समझदारी से खर्च करेंगे तो आपको पैसे की कमी नहीं होगी।
आप पैसे बचाएंगे तो आपके पास पैसे बढ़ेंगे और फिर यही पैसे आपको अमीर बनाने में भी मदद करेंगे। साथ ही आप अपनी संपत्ति को भी इस बचाए हुए पैसे से बढ़ा सकते हैं और ख़ुद को धनवान बना सकते हैं। यकीन जानिए दोस्तों, मराठी लोग हमेशा ही पैसे बचाते हैं, खर्च कम रखते हैं और इस तरीके से वो अमीर होते हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप भी यही करेंगे तो आप भी खुद को धनवान बनाने में कामयाब हो जाएंगे। और मराठी परिवार की जो सबसे शानदार बात मुझे लगती है वो ये है कि वो हार नहीं मानते। मैंने कई ऐसे मराठी परिवारों को देखा है जो कि बहुत ही निराशा से निकल करके बाहर आए हैं। कई ऐसे लोगों से बात करी है जो कि घनघोर निराशा के दौर में भी उम्मीद की किरण के साथ लगे रहे थे और यही वजह थी कि वो अपने बुरे वक्त को अच्छा वक्त बनाने में कामयाब हो पाए। ये बात बहुत छोटी सी लगती है लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। और अगर आप भी अपनी उम्मीद पर भरोसा करते हैं तो आप अपने हालात को बदलने में कामयाब होंगे और उसके बाद खुद को अमीर भी बना लेंगे। मैं अपने पूरे अनुभव और जितनी भी रिसर्च मैंने करी है उसके आधार पर यह कह सकता हूँ कि अगर कोई भी परिवार इन नियमों को मान लेता है तो वो पूरा परिवार और उसके सभी लोग निश्चित रूप से अपने हालात को बदल लेंगे, अमीर बनेंगे और अपनी लाइफ को एक बहुत ही पॉजिटिव डायरेक्शन भी देने में कामयाब हो जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आपके पूरे परिवार को, सभी रिश्तेदारों को, सभी अपनों को ये वीडियो देखना चाहिए तो इसे उनके साथ में शेयर ज़रूर करिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करके मेरा हौसला बढ़ाइए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल पर मेरे साथ जुड़े रहिए सब्सक्राइब का बटन दबाकर और बेल का बटन भी दबा दीजिए ताकि आप मेरे कोई वीडियो मिस ना करें। अभी के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।